नमस्कार SPN 9 News में आपका स्वागत है हर्याना में नई सरकार का गठन तो हो चुका है लेकिन दक्षिन हर्याना की मेहंदरगट विधानसबा सीट पर पूरू कैबिनेट मंतरी रामबिला शर्मा और वर्तमान में भारती जनता पार्टी के मोजुदा विधायक यहाँ पर कमर सिंग यादव के बीच जिस तरीके से जो जबानी जंग है वो थमने का नाम नहीं ले रही है आपको बता देएं कि सिच्चाई विभाग के 16 टेंडर नायप सिंग सैनी सरकार के दोआरा मेहंदरगट जिले में निरस्त कर दिये गए है इन टेंडर्स को लेकर कमर सिंग यादव जो कि मेहंदरगट से विधायक हैं उन्होंने राम्बिला शर्मा पर निशाना सादा तो राम्बिला शर्मा ने कहा कि यदि मैं ना होता तो कमर सिंग कहां से आता यानि कि साफतोर पर उनका कहना है कि उनके सहयोग से ही कमर सिंग महेंदरगड के विधायक बनने में काम्याब हुए है आपको बता देए कि जिस तरीके से यहाँ पर जिस तरीके का माहुल देखने को मिल रहा है राजनितिक समीकर्ण जो बन रहे हैं वो वाकई दोनों नेताओं के बीद यहां पर जबरदस तरीके से टकराव वाले हैं दोनों एक दूसरे पर तिल्ख तेवर और तिल्ख टिपणियां देते में नजर आ रहे हैं आपको बता दे कि रामिला शर्मा ने कहा कि महंदरगड का विकास करने में भारती जर्था पार्टी किसी तरीके की कोई कोता ही नहीं बरतेगी और नायब सिंग सेनी समान रूप से विकास करेंगे जबकि दूसरी तरफ कवर सिंग यादव ने पार्टी संगठन में रामिला शर्मा की दखल के यहां तमाम सबूत भी पेश की उन्होंने कहा कि जिस तरीके से रामिला शर्मा ने मेरे वोट काटने का प्रियास किया वे भासपा को महंदरगड में हराना चाहते थे इस पर रामिला शर्मा ने कटाक्स करते वे कहा कि नौवी बार महंदरगड में कमल का फूल खिला है भारती जनता पार्टी के लिए महंदरगड चावनी है और महंदरगड की जनता कभी भारती जनता पार्टी के साथ विश्वास घात नहीं कर सकती है आपको पता दे कि राम्बिला शर्मा विधान सबाद चुनाव के दोरान टिकट ने मिलने पर काफी नाराज निराश नजर आये थे मेहंदरगड विधान सबाद शुयत्र में उनकी सक्रियता भी कम देखने को मिली थी हालां की केंद्री मंत्री राव इंदरजीत सिंग की बेटी आरती राव को चुनावी मैदान में जीत दिलाने के लिए राम्बिला शर्मा ताबड़तोर जन पर चार करते वे दिखाए दिये अब आने वाले वक्त में ये देखना दिल्चस्प होगा कि आखिरकार किस तरीके की रणनीतिया यहां पर बनाई जाती हैं और किस तरीके से कमर सिंग यादव आगामी वक्त में मेहंदरगड में बीज़पी के विधायक रहते हुए विकास कारियों को सिरे चड़ा पाएंगे फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश दुनिये की तमाम बड़ी खबरों के लिए अब देखते रहे हैं